Hello friends, you are welcome to our YouTube channel English literature 247। आज की इस वीडियो में हम Haryana TGT का एक प्रीवियस ईयर का पेपर डिस्कस करेंगे which was conducted in 2020। यदि आपको इन क्वेश्चंस की पीडीएफ चाहिए तो उसके लिए आप हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर सकते हैं और वहां से आप इन क्वेश्चंस की पीडीएफ को प्राप्त कर सकते हैं। Telegram Channel की लिंक आपको इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहां से आप हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए हम शुरू करते हैं अपनी आज की इस वीडियो को। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, his new film is really worth to be seen. उसकी जो नई फिल्म है वो देखने योग्य है। अब याद रखेंगे जब भी हम वर्थ का प्रयोग करते हैं तो वर्थ के बाद में जब भी हमें कोई वर्ब यूज़ करना होता है तो उसका आईएनजी फॉर्म होता है। तो यहाँ पे टू बी सीन के स्थान पे सीइंग आ जाएगा, यानी कि डी इसका सही आंसर है। Next question is second, select the appropriate modal for the expressions given. ये जो सेंटेंस है इसमें सही मॉडल कौन सा फिल करेंगे। जो भी मॉडल फिल करना होगा वो पॉसिबिलिटी के लिए होना चाहिए। फर्स्ट है मे, सेकंड है will, third है have to, fourth है डेयर। तो इसमें से मे का प्रयोग करते हैं हम पॉसिबिलिटी के लिए, यही आपका सही आंसर है। बाकी इसमें से किसी का भी प्रयोग पॉसिबिलिटी के लिए नहीं किया जाता है। Next question is third, select the correct option phrasal verb for the underline word. यहाँ पे एक वर्ड को अंडरलाइन किया गया है, रिस्पेक्ट। रिस्पेक्ट की मीनिंग होती है सम्मान करना। आपको बताना है कि इसमें से कौन सा फ्रेजल वर्ब है जिसकी मीनिंग सम्मान करना होती है। तो इसमें से जो करेक्ट आंसर है वो फोर्थ होगा, look up to. Look up to की मीनिंग होती है सम्मान करना। लुक से और भी फ्रेजल वर्ब बनते हैं जैसे जैसे कि लुक इनटू की मीनिंग होती है छानबीन करना, जांच करना। लुक आफ्टर की मीनिंग होती है देख रेख करना। लुक अप या लुक फॉर की मीनिंग होती है सर्च करना। तो D is the right answer. Next question is fourth, choose the correct meaning of the underline word. यहाँ जो अंडरलाइन वर्ड है उसकी सही मीनिंग आपको बताना है। The baby monkeys ran every which way. तो इसका जो सही आंसर होगा वो डी होगा। इसकी मीनिंग होती है वो हर तरफ भागने लगे, एवरी डायरेक्शंस में वो लोग भागने लगे। So C is the right answer. Next question is fifth, choose the correct tense form. इसमें से सही टेंस का फॉर्म बताना है। Nancy died last week, she dash from cancer for some time. ये कहना चाहते हैं कि नैन्सी की पिछले हफ्ते मृत्यु हो गई क्योंकि वो सफ़र कर रही थी कुछ समय से कैंसर से। अब याद रखेंगे जब भी हमें सिंस और फॉर के साथ टाइम मेंशन करना होता है तो वहाँ पे हम परफेक्ट कंटिन्यूअस का प्रयोग करते हैं और यहाँ पे परफेक्ट कंटिन्यूअस का कौन सा है, थर्ड है। ये पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस है क्योंकि टेंस हमारा पास्ट का, इसलिए सही आंसर थर्ड हो जाएगा।
Next question is six, select the appropriate modal for the expressions given. इसके लिए सही मॉडल को चूज़ करना है। अब ध्यान रखेंगे जब भी हमें इफ़ का प्रयोग करना होता है तो इफ़ के बाद में हम सिंपल प्रेजेंट का प्रयोग करते हैं और जो दूसरा सेंटेंस होता है उसमें हमें सिंपल फ्यूचर का प्रयोग करना होता है। आपको पता है कि जब भी हमें सिंपल फ्यूचर फॉर्म करना होता है उसमें विल या शैल का प्रयोग करते हैं और एक ही ऑप्शन में शैल का प्रयोग किया गया यानी सेकंड आपका सही आंसर हो जाएगा। Next question is seventh, choose the correct option for the following. इसमें से सही ऑप्शन को चूज करना है, वन वर्ड का है। An instrument for detecting earthquake, एक इंस्ट्रूमेंट होता है जो कि अर्थक्वेक का पता लगाते हैं, तो उसके लिए हम यूज़ करते हैं सिस्मोग्राफ, ये सही आंसर है। फैदोमीटर होता है पानी की गहराई को नापने के लिए। लेथोस्कोप होता है ज़मीन की जो क्रिस्टल होते हैं उसको नापने के लिए। और कार्डियोग्राफ जो होता है इसको हम हार्ट बीट नापने, नापने के लिए यूज़ करते हैं, तो इसका सही आंसर थर्ड होगा। Next question is eighth, choose the correct meaning of the underline words. It's a pity you do not like football, कहते हैं कि ये तो दयनीय है कि आप फुटबॉल को पसंद नहीं करते हैं। But each to their own, और ये बताना है कि but each to their own की मीनिंग क्या होगा। फर्स्ट है everyone has a different opinion, यही इसका सही आंसर है। ये कहना चाहते हैं कि हर एक व्यक्ति की अपनी ओपिनियन है और ये दयनीय है कि आपको फुटबॉल पसंद नहीं है। Next question is ninth, choose the correct option to fill the blank. इसमें से आपको चूज करना है फिल इन द ब्लैंक्स में फिल करने के लिए। Immediately after the operation he could see nothing, ये कहना चाहते हैं कि ऑपरेशन के तुरंत बाद वो कुछ नहीं देख सका सिवाय वेक शेडो के। वेक माने होते धुंधला, धुंधली शेडो ही उसको दिखाई दी। तो फर्स्ट है as long as, however, but, notwithstanding, सही आंसर होगा इसका सी, यानी कि थर्ड होगा। बट की मीनिंग होती है एक्सेप्ट यानी सिवाय, तो एक धुंधली शेडो के सिवाय उसको कुछ भी दिखाई नहीं दिया, सी इसका सही आंसर होगा। Next question is tenth, select the correct option phrasal verb for the underline word. इसमें जो अंडरलाइन वर्ड है उसके लिए सही ऑप्शन को चूज करना है। I don't know how we are going to cope up with the cold during winter, ये कहते हैं कि मुझे नहीं पता है कि किस तरह से हम लोग सर्वाइव करेंगे कोल्ड विंटर से। तो इसके जो को-, कोप अप होता है इसका सही फॉर्म होता है कोप अप विद, तो इसका सेकंड सही आंसर हो जाएगा। Next question is eleventh, select the appropriate preposition to fill in the blanks. Fill in the blanks यानी कि इसमें फिल करने के लिए आपको सही प्रीपोजिशंस का चुनाव करना है। They walked the footpath until they came to bridge, ये कहना चाहते हैं कि वो लोग फुटपाथ पे चल रहे थे और तब तक के चलते रहे जब तक कि वो लोग ब्रिज के पास नहीं पहुंच गए। अब याद रखेंगे जब भी किसी के साथ साथ आप चल रहे होते हैं उसके लिए अलोंग का प्रयोग करते हैं, तो इसका सही आंसर हो जाएगा third.
Next question is 12, choose the correct tense form. इसमें सही टेंस को फिल करना है। My car for the third time since I got it, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सेंटेंस है। जब भी हम सिंस का प्रयोग करते हैं सबऑर्डिनेट क्लॉज ऑफ टाइम के रूप में, तो इसमें होता क्या है कि सिंस के बाद हम यूज़ करते हैं सिंपल पास्ट, जबकि सिंस से पहले हम यूज़ करते हैं प्रेजेंट परफेक्ट टेंस। तो हम देखेंगे हमारे ऑप्शन जो है उसमें से प्रेजेंट परफेक्ट टेंस कौन सा है, तो उसका एक ही आंसर है, कौन सा सेकंड है, ये प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में यूज़ किया गया, यही इसका सही आंसर है। अब याद रखेंगे ब्रेक डाउन की मीनिंग होती है ख़राब हो जाना। कहते कि मेरी car has broken down three times, third times यानी तीसरी बार ख़राब हो गई जब से हमने इसको परचेज किया है। Next question is thirteenth, choose the correct option to fill the blank. Blank में फिल करने के लिए सही ऑप्शन का चुनाव करना है। The room was empty for a chair in the corner. ये कहते हैं कि रूम पूरी तरह से खाली था, सिर्फ एक चेयर थी कॉर्नर में, सवाए। तो सिवाय की मीनिंग कौन से देता है, एक्सेप्ट देता है, इसलिए सही आंसर फर्स्ट हो जाएगा। Next question is 14, select the appropriate preposition to fill in the blank. Blank में फिल करने के लिए सही प्रीपोजिशन का चुनाव कीजिए। The programme was broadcasted the world. ये कहते हैं जो प्रोग्राम था उसको पूरे वर्ल्ड में ब्रॉडकास्ट किया जा रहा था, और पूरे वर्ल्ड के लिए हम यूज़ करते हैं अक्रॉस, यानी कि पूरे वर्ल्ड की बात कर रहे हैं, तो सही आंसर हो जाएगा fourth. Next question is fifteenth, fill in the blanks with the, uh, correct option. सही ऑप्शन से इसको फिल करना है। I applied for the job in Japan. मैंने जापान में जॉब के लिए अप्लाई किया था, but they dash my application because I didn't know Japanese. क्योंकि मुझे जापानी नहीं आती थी इसलिए उन लोगों ने मेरे एप्लीकेशन फॉर्म को रिजेक्ट कर दिया, ठुकरा दिया। अब याद रखेंगे रिजेक्ट करने के लिए हम यूज़ करते हैं टर्न डाउन। तो टर्न डाउन की मीनिंग क्या होता है, रिजेक्ट करना, इसलिए सही आंसर हो जाएगा फर्स्ट। टर्न आउट की मीनिंग होती है साबित होना, ये भी आपके एग्जाम में पूछा गया है, लेकिन सही आंसर होगा इसका first. Next question is sixteenth, fill in the blank with the correct modal. इसमें सही मॉडल से फिल करना है। Children obey their parents obligation. अब याद रखेंगे जब भी हम ऑब्लिगेशन की बात करते हैं या ड्यूटी की बात करते हैं तो उसके लिए हम यूज़ करते हैं मस्ट या ऑट टू, लेकिन चूंकि हमारे ऑप्शन में ना तो मस्ट है ना ही ऑट टू है, तो ज़्यादा प्रेफरेंस जाएगी शुड को, इसलिए शुड इसका सही आंसर होगा। Next question is 17, fill in the blank with the correct preposition. सही प्रीपोजिशन से इसको फिल करना है। थीव्स ब्रोक माई हाउस। अब याद रखेंगे जब भी सेंध लगाने की बात करते हैं या चुपके से किसी के घर में घुस जाने की बात करते हैं तो हम यूज़ करते हैं ब्रेक इनटू। उसी का सेकंड फॉर्म है ब्रोक हो गए, तो सही आंसर हो जाएगा फर्स्ट ब्रोक इनटू। जैसा कि अभी आपने इससे पहले पढ़ा था ब्रेक डाउन की मीनिंग खराब हो जाना, कार के लिए यूज़ किया गया है, लेकिन जब ब्रेक इनटू की बात करते हैं तो सेंध लगाना, ठीक है, चोरी से किसी के घर में घुस जाना। और खाली ब्रेक की मीनिंग होती है टूटना, ब्रेकअप की मीनिंग क्या होती है झगड़े कर लेना, ठीक है, ब्रेकअप नहीं हो जाता तो झगड़े हो जाना। नेक्स्ट क्वेश्चन होता है eighteenth, Fill in the blank with the correct present perfect tense. Present perfect tense को फिल करना है। आपको पता है कि प्रेजेंट परफेक्ट टेंस को फिल करने के लिए हैज़ हैव होता है, हैज़ या हैव होगा प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म। आई के साथ हैव का प्रयोग करते हैं, इसलिए सही आंसर कौन सा हो जाएगा, सेकंड हो जाएगा हैव रेड। रीड की तीनों फॉर्म रीड ही होते हैं, लेकिन जब इसके साथ हैज़ या हैव आ जाता है तो इसको हम रेड पढ़ते हैं, तो ये हो जाएगा have read. Next question is nineteenth, fill in the blank with the appropriate modal. इसमें से सही मॉडल का चुनाव करना है। सेंटेंस है he dash no not enter my house again. Command की बात कर रहे हैं तो कमांड के लिए जब भी हमें यूज़ करना होता है शुड का प्रयोग एडवाइस के लिए होता है, माइट का लेस पॉसिबिलिटी के लिए होता है, कैन का प्रयोग करते हैं हम कैपेबिलिटी के लिए, क्षमता के लिए। शैल इसका सही आंसर होगा। Next question is twenty, identify the correct diphthong in the underline words. ये बेसिकली क्या होता है, फोनेटिक्स होती है। आपको बताना है कि इसमें ओ वाई ओ वाई है, इसको किस तरह से लिखते हैं डिक्शनरी में। तो जब इसको डिक्शनरी में देखेंगे तो इसको इस तरह से लिखा जाता है। ये एक वॉवेल है जो उल्टा सी बना हुआ है, इसको इस तरह से लिखा जाता है और इसको रीड करते से पूरा मुंह खोलते हैं, जैसे बॉय क्वाय। नेक्स्ट क्वेश्चन इज ट्वेंटी फर्स्ट है, identify the phonetic symbol of the underline sounds. इसमें भी यह फोनेटिक सिंबल की पहचान करना है। आपको ये बताना है कि एस एच जो होता है इसको english में किस तरह से लिखा जाता है फोनेटिक्स में। तो जब भी एस एच को लिखा जाता है डिक्शनरी में तो ये इस तरह से देखेंगे, सिग्मा की तरह कुछ सिंबल है, यही इसका आंसर है। फर्स्ट इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी टू। ट्वेंटी टू है identify the grammatically correct sentence. आपको बताना है कौन सा सेंटेंस ग्रामर के पॉइंट ऑफ व्यू से सही है। पहला है John is resembling his elder sister, resemble को हम आईएनजी फॉर्म में नहीं यूज करते हैं तो रॉन्ग हो गया। सेकंड है John resembles his older sister, ठीक है। और उसके बाद में हाँ तो ये हमारा जो है सही लग रहा है इन ऑप्शंस में, ये सही लग रहा है। थर्ड है John resembles his senior sister, senior sister कुछ होता नहीं है। और फोर्थ है John has resembling, has, has के बाद रिजेंबलिंग नहीं आता, ये भी रॉन्ग है। देख इसका सुटेबल जो सही होना चाहिए तो एल्डर सिस्टर होना चाहिए था, लेकिन चूंकि हमारे ऑप्शन में कोई भी एल्डर सिस्टर नहीं है तो हम देखेंगे ज़्यादा सुटेबल ऑप्शन इसका सेकंड है, तो इसका सेकंड सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन इज ट्वेंटी थ्री, who is the author of the a different kind of school. ये जो वर्क है a different kind of school, इसका ऑथर कौन सा है? तो इसको लिखने वाले हैं, फर्स्ट है कैरोल मूरे, सेकंड है ईवी लूकस, थर्ड है हैरी बेहन, फोर्थ है अ जापानीज स्टोरी। तो इसका सही आंसर बी होता है ईवी ल्यूकस। नेक्स्ट क्वेश्चन है twenty four, fill in the blank with the correct option. सही ऑप्शन से इसको फिल करना है। It rained three days without stopping. तो यहाँ पर देखो थ्री डेज का प्रयोग किया गया है और थ्री डेज की जब भी हम बात करेंगे तो यहाँ पे फॉर का प्रयोग किया जाएगा।
सेकंड इसका सही आंसर है। Next question is 25, which of the following is not a synonym of the word lethargic. कौन सा इसमें कहा है जो कि लेथार्जिक का सिनोनिम नहीं है? लेथार्जिक की मीनिंग होती है ढीला ढाला या आलसी होता है। स्लगिश के माने भी आलसी होता है, लेजी माने भी आलसी होता है, टॉर्पिड माने भी आलसी होता है। ये सारे सिनोनिम है, लेकिन अजाइल के माने फुर्तीला होता है, ये इसका एंटोनिम है और यही सही आंसर होगा। Next question is 26, identify the phonetic symbol of the underline sound. Underline sound का फोनेटिक सिंबल बताना है, यानी कि आपको ये बताना है कि चा कैसे लिखा जाता है, सी एच। तो चा को लिखने के लिए जब भी लिखते हैं तो टी के साथ सिग्मा लगा देते हैं, यानी कि फर्स्ट इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 27, which of the following is not a collective noun. इसमें का कौन सा है जो कि एक कलेक्टिव नाउन है? तो फ्लीट को देखेंगे एक कलेक्टिव नाउन है, क्राउड भी एक कलेक्टिव नाउन है, ठीक है। यहाँ पे इन्होंने फैमिली को भी कलेक्टिव नाउन माना है, जजमेंट एक एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, तो सही आंसर इसका जजमेंट होगा। लेकिन ध्यान रखेंगे फैमिली कोई कलेक्टिव नाउन नहीं है। अब यहाँ पे हमारे पास ऑप्शन के हिसाब से चूज करना था तो जजमेंट हो गया। फैमिली एक कॉमन नाउन होता है क्योंकि फैमिली का प्लूरल फैमिलीज होता है। Next question is 28, identify the correct sentence pattern of the given sentence. इसमें करेक्ट सेंटेंस पैटर्न को बताना है। तो यहाँ पर क्या हो गया, यहाँ पर अगर देखेंगे तो दे आपका सब्जेक्ट है, पेंटेड वर्ब हो गया, डोर ऑब्जेक्ट है और ग्रीन, ग्रीन ऑब्जेक्ट को कंप्लीट कर रहा है। इसलिए ये कहना चाहते हैं दे पेंटेड द डोर, उन्होंने डोर को पेंट किया, कैसा, ग्रीन, तो ये ऑब्जेक्ट को कंप्लीट कर रहा है। तो सही आंसर क्या होगा, subject verb object object complement, यानी कि सेकंड इसका सही आंसर है। Next question is 29, put the verb in the correct form, सही फॉर्म का प्रयोग करना है। Riyan is very good at English, याद रखेंगे जब भी हम गुड का प्रयोग करते हैं तो उसके बाद हमेशा एट का प्रयोग किया जाता है। जैसे कोई भी सब्जेक्ट आपका अच्छा है तो आप क्या बोलेंगे, I am good at mathematics या I am good at English. He four languages very well, वो चार लैंग्वेज को बोलता है बहुत ही अच्छा। हमें पता है कि ही यहाँ पे यूज़ किया गया है, ही के साथ सिंगुलर सब्जेक्ट आता है तो सिंगुलर सब्जेक्ट कौन सा है, सेकंड है, स्पीक्स, इसका सही आंसर होगा। Next question is 30, fill in the blank with the correct preposition, सही प्रीपोजिशन को फिल करना है। Doing the cleaning I help my mother in cooking, कहता है क्लीनिंग के अतिरिक्त मैंने अपनी मम्मी की हेल्प की। तो इसमें दो वर्ड है आपके पास, एक बिसाइड है, दूसरा बिसाइड से। बिसाइड के माने अतिरिक्त होता है, यानी क्लीनिंग करने के अतिरिक्त मैंने अपनी मम्मी की किसमें हेल्प की, कुकिंग में हेल्प की, इसलिए सही आंसर होगा third. Next question is thirty first, which of the following is spelled incorrectly. आपको बताना है कौन सी है जिसकी स्पेलिंग सही नहीं है। साइकोलॉजी, तो साइकोलॉजी की स्पेलिंग सही है, इन्वायरमेंट की भी स्पेलिंग सही है, एजुकेशन की सही है, लेकिन करिकुलम में सिंगल एल होता है, डबल एल नहीं होता है, तो इसका सही आंसर थर्ड होगा। Next question is 32, transform the following into negative sentence. इसको नेगेटिव सेंटेंस में बनाना है। ये सेंटेंस यूज़ किया गया है किससे? आपको याद रखेंगे जब भी कोई सेंटेंस कंपैरेटिव में बनाया जाता है तो उसको नेगेटिव में बनाते समय हम पॉजिटिव में कर देते हैं। तो इसका सही सेंटेंस बनेगा he sorry I am not so great as he, यही इसका सही सेंटेंस बनेगा। जो हमारा ऑब्जेक्ट है सब्जेक्ट के स्थान पे, सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट के स्थान पे जाएगा और हम पॉजिटिव डिग्री का प्रयोग कर देंगे तो सही आंसर फर्स्ट होगा। Next question is 34, identify the figure of speech in the following line. ये जो लाइन है इसमें फिगर ऑफ स्पीच की पहचान करना है। The fair breeze blew the wide foam flew the froe followed free. आप देखेंगे इसमें बहुत बार एफ का रिपीट किया गया है और एफ की साउंड बार बार आ रही है, चूँकि एफ का रिपीटेशन हो रहा है सेम साउंड का, इसलिए क्या होगा, एलिटरेशन हो जाएगा। Next question is 35, fill in the blank with the correct option. सही ऑप्शन का चुनाव करना है। I have a little money for rainy days, ये कहना चाहते हैं कि रेनी डेज यानी कि कहना चाहते हैं मुश्किल वाले दिन के लिए, कठिन समय के लिए मेरे पास बहुत ही कम पैसे हैं। तो पुट असाइड की मीनिंग होती है सेव करके रखना, मैंने बहुत ही कम पैसे सेव करके रखा है रेनी डेज के लिए। सही आंसर थर्ड होगा। Next question is 36, which of the following is spelled correctly. किसकी स्पेलिंग सही है? तो इसमें जो होता है सही स्पेलिंग होती है succession, S U double C E double S I O N. सही स्पेलिंग इसका क्या है? थर्ड है। सक्सेशन के माने उत्तराधिकारी होता है। Next question is 37। 37 में आपको बताना है कि identify the part of speech of the underline word. ये जो अंडरलाइन वर्ड है यानी कि आफ्टर किस पार्ट ऑफ स्पीच का है, तो ही टेक्स आफ्टर। टेक्स आफ्टर की मीनिंग होती है मिलता जुलता होना, और यहाँ पे आफ्टर प्रीपोजिशन के रूप में यूज़ किया गया है, तो सही आंसर होगा first. Next question is 38, identify the underline phrase in the sentence below. ये जो है एवरी रूड मैनर, ये कौन सा फ्रेज है? तो आपको याद रखेंगे ये एवरी रूड मैनर क्या है, ये एडवर्बल फ्रेज है, इसलिए इसका सही आंसर हो जाएगा सेकंड, एडवर्ब फ्रेज है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है 39, हु इज रेबल। ये रेबल क्या होता है? रेबल एक विद्रोही होता है। A person who resist an established authority, जो एस्टेब्लिश्ड अथॉरिटी को नहीं मानता है उसका विरोध करता है, तो ये इसका सही आंसर है फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है 40 है, fill in the blank with the correct conjunction. सही कंजंक्शन से इसको फिल करना है। द गर्ल डांस्ड, ठीक है, तो इसमें अगर कंजंक्शन की बात करें तो दो ही कंजंक्शन है, एक तो वाइल है, दूसरा लेस्ट है। लेस्ट की मीनिंग होती कहीं ऐसा ना हो कि, तो ये सुटेबल है नहीं, वाइल ही इसका सही आंसर है। ये कहना चाहते हैं द गर्ल्स डांस, लड़कियों ने डांस किया जबकि बॉयज़ ने खेला। नेक्स्ट क्वेश्चन है 41, which of the following word is incorrectly formed in the plural. इसमें से कौन सा वर्ड है जो कि प्लूरल बनाया गया लेकिन करेक्ट नहीं है। आप याद रखेंगे जब भी किसी भी वर्ड के एंड में एस है, एस एच है, सी एच है, एक्स है, ओ आता है, उसका प्लूरल बनाते समय ई एस लगाते हैं। जैसे यहाँ पे ओ था तो ई एस लगाया गया, यहाँ पे सी एच था तो ई एस लगाया गया, तो ये दोनों सही हैं। जब किसी के एंड में एफ आता है या ई एफ आता है तो उसका प्लूरल बनाते समय हम वी ई एस का प्रयोग करते हैं। तो फर्स्ट में थीप से थीप्स हो गया, सही है, लेकिन काफ से वी ई एस में होना चाहिए था, यानी कि फोर्थ रॉन्ग है। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा 42, who is the poet of the poem title trees. Trees का जो है पोएट कौन सा है? फर्स्ट है शिरले बोर, सेकंड है जॉन कीट्स, थर्ड है विलियम शेक्सपियर, फोर्थ है अरुण कोलाटकर। सही आंसर इसका फर्स्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 43, I took out a small black tin box the underline phrase. ये कौन सा फ्रेज है? आप देखते हैं स्मॉल ब्लैक तो आपका एडजेक्टिव है, लेकिन बाद में टिन और बॉक्स दोनों नाउन हैं, इसलिए क्या होगा, नाउन फ्रेज होगा। तो इसका थर्ड इज द सही answer. Next question is 44, the poem school boy is written by. आपको बताना है स्कूल, स्कूल बॉय पोएम किसके द्वारा लिखी गई थी। फर्स्ट है बोरिस जॉनसन, सेकंड है विलियम डेलरी, डेलरी एम, डेलरिम्पल, थर्ड है विलियम वर्ड्सवर्थ, फोर्थ है विलियम ब्लेक। सही आंसर इसका फोर्थ होगा, William Blake. Next question is 45, A fictitious narrative intended to enforce some useful truth usually with the animal as character is called. ये कहना चाहते हैं कि एक काल्पनिक कहानी होती है जिसमें एनिमल की मदद से एक मोरल स्टोरी को नैरेट किया, नैरेट किया जाता है। एक ऐसी कहानी बताई जाती है जिससे आपको कुछ सीख मिलती है। ऐसी कहानी को हम क्या कहते हैं? तो ऐसी कहानी को हम फेबल कहते हैं। यानी फर्स्ट इसका सही आंसर है सोनेट 14 लाइंस की एक कविता होती है, लिरिक जो होता है एक सॉन्ग होता है, स्टोरी आपको पता है स्टोरी कहानी होती है। इसका सही आंसर फर्स्ट होगा। Next question is 46, who is Biju calling in the, who is Biju calling in the mist in the story. ये कहते हैं जो मिस्ट होता है, कोहरा होता है, उसमें बीजू कौन है जो कॉल कर रहा होता है। स्टोरी का नाम है अ शॉर्ट मानसून डायरी, तो इसमें उसकी सिस्टर होती है। सही आंसर फर्स्ट होगा। Next question is 47, with whom did the man strike the bargain in the end. ये कहना चाहते हैं कि जो बार्गेन होता है द लास्ट बार्गेन में, उसमें मैन लास्ट में किससे स्ट्राइक करता है, तो इसका सही आंसर फर्स्ट होता है चाइल्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन है 48, identify the underline word in the sentence. Sentence में अंडरलाइन वर्ड को बताना है। आपको बताना है कि आईएनजी फॉर्म में जब भी आता है तो क्या होता है, या तो पार्टिसिपल होता है या जेरंड होता है। अब आपके पास पार्टिसिपल है और जेरंड दोनों हैं, लेकिन पार्टिसिपल जब होगा तो एडजेक्टिव का काम करेगा। जब भी कभी भी प्रीपोजिशन के बाद में आईएनजी फॉर्म यूज़ किया जाएगा हमेशा जेरंड होता है, वो नाउन का काम करता है, इसलिए सही आंसर फर्स्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 49, fill in the blank with the correct word. सही वर्ड का चुनाव करना है। Why didn't you turn up at party, आप पार्टी में वापस क्यों नहीं हुए। We were waiting for you, हम लोग तुम्हारा इंतजार कर रहे थे, तो हम लोग तुम्हारा बहुत ही उत्सुक उत्सुकता से इंतजार कर रहे थे। इसका सही आंसर फोर्थ होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन 50 है, the antonym of the word popular. Popular माने फेमस होता है और एनोनिमस माने क्या होता है, गुमनाम होता है, तो यही इसका एंटोनिम है। फर्स्ट फेमस तो पता है, प्रसिद्ध, वेल नोन माने सबको जानते हैं, वाइडली एडमायर्ड यानी कि सब लोग उसकी प्रशंसा करते हैं, तो सही आंसर फर्स्ट ही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 51 है, which of the following is not an abstract noun. कौन सा एब्स्ट्रैक्ट नाउन नहीं है? गुडनेस, नेस आ जाएगा तो एब्स्ट्रैक्ट नाउन हो जाएगा, टी वाई आ जाएगा एब्स्ट्रैक्ट नाउन होगा, यूथ में टी एच आता है ये भी एब्स्ट्रैक्ट नाउन होता है, मोब माने भीड़ होता है जो कि एक कलेक्टिव नाउन है, इसलिए इसका सही आंसर फोर्थ है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज 52, Miss Beam is a character of which story. आपको बताना है कि मिस बीम एक कैरेक्टर है लेकिन किस स्टोरी का कैरेक्टर है। फर्स्ट है a house a home, second है a game of chance, third है a different kind of school, fourth है a banyan tree, the banyan tree. सही आंसर इसका थर्ड है a different kind of school. Next question is 53, who is the speaker in the poem the shed. The shed का स्पीकर कौन है? तो जो इसका जो स्पीकर होता है वो पोएट खुद होता है, इसलिए सही आंसर फर्स्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन इज 54, choose the sentence which is grammatically correct. कौन सा सेंटेंस जो ग्रामर के पॉइंट ऑफ व्यू से सही है? अब याद रखेंगे जब भी हम डब्ल्यू एच का प्रयोग करते हैं, इंटरोगेटिव सेंटेंस बनाते हैं, तो इसके बाद में हमेशा ऑक्सिलरी वर्ब आएगा। पहले में डब्ल्यू एच के बाद में ऑक्सिलरी वर्ब नहीं आ रहा है इसलिए रॉन्ग है। सेकंड में डब्ल्यू एच के बाद ऑक्सिलरी वर्ब आ रहा है इसलिए सही है। थर्ड में वुड यू वाट बीच में कर दिया, रॉन्ग हो गया। फोर्थ में would you like, would you drink to like, यहाँ पे टू पहले होना चाहिए था इसलिए ये भी रॉन्ग है, तो सही आंसर क्या होगा? सही आंसर हो जाएगा second. Next question is 55, fill in the blank with the correct article. सही आर्टिकल का फिल करना हम याद रखेंगे। टॉलेस्ट एक सुपरलेटिव डिग्री है, जब भी किसी एडजेक्टिव में ई एस टी लगा देते हैं तो सुपरलेटिव डिग्री होता है, और सुपरलेटिव डिग्री से पहले हमेशा दा का प्रयोग किया जाता है। थर्ड इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन इज 56, convert the following positive sentence into comparative sentence. अब ये जो सेंटेंस है पॉजिटिव से कंपैरेटिव में चेंज करना है। A few historian write as interestingly as Habib. Comparative में चेंज करते समय क्या हो जाएगा, मोर इंटरेस्टिंग हो जाएगा, इंटरेस्टिंगली ये तो आपको सही आ गया। दूसरा क्या करेंगे, जो हमारा सब्जेक्ट होता है ऑब्जेक्ट के स्थान पे जाएगा, ऑब्जेक्ट सब्जेक्ट के स्थान पे जाएगा। और थर्ड इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जो फ्यू होता है उसको मोस्ट में चेंज करते हैं। तो यदि हम देखें मोस्ट में हमारे पास तो दो ही है, एक तो यहाँ पे मोस्ट में है, एक यहाँ पे मोस्ट में है, लेकिन जो फोर्थ में मोस्ट में है वहाँ पे कोई कंपैरेटिव फॉर्म है ही नहीं, इसलिए रॉन्ग है। और फर्स्ट में देखेंगे तो मोर इंटरेस्टिंगली यहाँ पे कंपैरेटिव डिग्री का प्रयोग किया गया है और कहा भी गया है कि आपको कंपैरेटिव डिग्री में चेंज करना है, इसलिए सही आंसर क्या होगा, फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा 58, The correct antonym of the word, ये जो वर्ड है इसका सही एंटोनिम बताना है। ग्रो माने बढ़ना होता है, उगना होता है, कट माने काट देना, तो इसका सही आंसर सेकंड होगा। Next question is 59, fill in the blank with the correct phrasal verb. सही फ्रेजल वर्ब को फिल करना है। The fund has been for soldiers family, fund जो था वो सोल्जर्स फैमिली के लिए क्या किया गया, सेव कर दिया गया। सेट असाइड माने सुरक्षित करना, सेव करना, सही आंसर सेकंड होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 60, fill in the blank with the correct option. सही ऑप्शन से इसको फिल करना है। आई हैड, आपको पता है कि जब भी यहाँ पे देखेंगे बिस्किट्स का प्रयोग किया गया है, अब बिस्किट्स की आई हैड फोर्थ बिस्किट्स नहीं होता है, क्या ये फोर बिस्किट होता है, तो ये रॉन्ग हो गया। ईज के बाद नाउन सिंगुलर होता है तो ये भी रॉन्ग हो गया। एंड के बाद नाउन सिंगुलर होता है, ये भी रॉन्ग हो गया। अ फ्यू के बाद नाउन प्लूरल होता है और यही हमारा सही आंसर है। Next question is 61, the word morsels in the story banyan tree means. ये जो मोर्सेल्स है ये बनियन ट्री में इसका मतलब क्या होता है आपको बताना है। तो इसकी मीनिंग होती है small pieces of food, first इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आई थिंक हाँ ये सेकंड लास्ट क्वेश्चन होगा। Identify the underline part of the speech in the following sentence. इसमें कौन सी पार्ट ऑफ स्पीच है, बिफोर को बताना है। तो I came before appointment time, यहाँ पे बिफोर ये कहने के कहना चाहते हैं कि मैं अपॉइंटमेंट समय से पहले आ गया, यहाँ पे प्रीपोजिशन की तरह यूज़ किया गया है, डी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 63 और 63, fill in the blank with the correct determiner. सही डिटरमाइनर से फिल करना है। Who is the girl sitting there, तो यहाँ पे देखिए उसके बारे में विशेषता बता रहे हैं कि गर्ल कौन सी जो वहाँ पे बैठी हुई है। ऐसी कंडीशन में क्या है, स्पेसिफाई, स्पेसिफाई कर रहे हैं तो हम क्या यूज़ करेंगे, द का प्रयोग करेंगे, द गर्ल। नेक्स्ट क्वेश्चन है 64, 64 हमारा लास्ट क्वेश्चन है। Where do the snakes and rodents take shelter in the story a short monsoon diary. ये जो शॉर्ट मानसून डायरी है उसमें जो स्नेक होते हैं और रोडेंट्स होते हैं वो कहाँ पे शेल्टर लेते हैं, तो ये शेल्टर लेते हैं रूफ्स एंड एटिक्स में, यानी इसका सही आंसर फर्स्ट होगा। तो ये रहे हमारे आज के क्वेश्चंस, हमें उम्मीद है आपको जरूर समझ आए होंगे। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then take care, have a good time.